ये है 100% organic red gel food color और powder color मार्केट में ये बहुत costly मिलते हैं और हम घर पैसे बनाएंगे सिर्फ 10 रुपे में जी हाँ, आज मधुली का food connection में आप सब के लिए 100% red organic food color लेकर आई है मैं अभी powder form में और gel में चलिए स्टार्ट करते हैं से बनाना इसके लिए मैंने यहाँ पर ये दो beetroot लिए हैं पहले हम बराएंगे powder form का पूरे वीडियो को आप ध्यान से देखे हैं क्योंकि मैंने यहाँ पर सभी tips and tricks दी हैं और साथ में cross check पी किया है कि हमारे करण सही बने हैं या नहीं ताकि आपको perfect results मिलें तो मैंने यहाँ पर beetroot को धो लिया चील लिया और हम इसे cut कर लेंगे ताकि इन्हें handle करना easy हो जाए आप हाथ देख सकते हैं कितना अच्छा color आया है हाथों पर भी red color तो इस तरह से मैं यहाँ पर beetroot को cut करने के बाद में grate कर लूँगी आप चाहें तो यहाँ पर इसे slice भी कर सकते हैं यदि आपके यहाँ धूपते जाती है तो मेरे यहाँ धूप कमाती है तो मैं हमेशा इस तरह से slice करके ही इन्हें सुखाती हूँ ताकि कम समय में यह जटपट से सूख जाए तो इस तरह से देखी मैंने दोनों beetroot को grate कर लिया है आपको जितना color चाहिए उतना beetroot आप यहाँ पर grate कर सकते हैं और इस तरह से grate करने के बाद में मेरे हातों को आप देख ही रहे होंगे कितना भड़िया red color आया है इनके उपर अब मैं यहाँ पर इस कसे हुए beetroot को हम एक जाली में रखेंगी तो यह जाली में रखना एकदम optional है पर मैं जाली में इसलिए सुखाती हूँ ताकि उपर से और नीची से दोनों तरब से धूप लगे और हवा लगे और हमारा यह जटपट से perfectly सूख जाए इससे अब डायक प्लेट में भी फैला कर सुखा सकते हैं करिव 2-3 दिन या जितनी तेज धूपाती है उसमें यह आराम से सूख जाएगा तो अब हम देखते हैं सूखने के बाद में इसकी क्या condition होती है आप देखी दो दिन में मेरा एकदम perfect सूख गया है हातों से से एक बाद क्रश करें और चन चन की आवाज आती है और इदम क्रश हो जा रहा है तो आप समझ लीजी यह हमारा सूख चुका है अब हम इस सूखे वे बीट को एक mixer jar में डाल देंगे चोटा वाला mixer जाड़ लें क्योंकि उसके blades पीसने के लिए बहुत अच्छे होते हैं अब हम इसका धकन लगा के एकदम से fine पीस लेंगे तो एकदम perfect red color हमारे पास आएगा जितना बारिक आपको इसे चाहिए उस दे बारिक आप इसे चान सकते हैं आप इसे कपड़े से भी चानेंगे तो एकदम fine आपको यहाँ पर red food color मिल जाएगा यह हमारा powder form का food color है इसे आप इस तरह से बनाने के बाद में एक bottle में भर कर फ्रिश में या room temperature पर आराम से महिनों तक store करके रख सकते हैं बहुती बढ़िया organic food color इसे आप सबजी, curry, cake, batter बनाते वक्त यूज कर सकते हैं और पाव भाजी वगर जिसको red color चाहिए आप बनाके इसे डालें तो बहुती भड़िया perfect color आएगा अब हम बना रहे हैं gel color, gel color के लिए मैंने आप यह दो बीटूट को धो लिया चील लिया और सबसे कट कर लिया अब से mixer jar में जिसमें हमने पावडर पीसा था उसी में डाल दूँगी साथ ही में करीब आधा से पॉन कप हम यहाँ पानी डालेंगे पानी जरुत के कोडिंग ही डालें क्योंकि यदि यदि पानी यदा डाल दिया तो cooking process हमारा बढ़ जाएगा इस तरह से मैं इसे पीस लूँगी जरुत पढ़ने पर पानी डाल सकते हैं पर unnecessary ना डाले नहीं तो पकाना ज़्यादा पड़ेगा तो आप देखे कितना अच्छे से हमारा यह पीस गया है एक तो फाइन पीस लीजिए ताकि हमें ज्यादा से ज्यादा इसका juice मिल सके बहुती बढ़िया कलर आया है देखिए आप अब हम इसे चान लेंगे तो इस तरह से एक बोल के उपर चलनी रख दे और इसे दबाते ताकि बीटरूट का सारा रस हमें मिल सकें और फ्रेंड्स जो उपर जो आपको यह पल्फ दिख रहा है इसे फेंके ना किसी सबजी में डाल दीजिए एक साथ तो ना डालें थोड़ा थोड़ा दो दो चमश डाल सकते हैं ताकि उसका सबजी का कलर भी अच्छा है और आप पर कुक करें क्योंकि अब यह काफी पतला है और इसे हमें ठेक करना है तो यदि आप गैस के पास ही खड़े हैं तो इसे मीडियम टू हाइफ फ्लेम पर हिलाते हुए से पका लें ताकि यह निकले ना क्योंकि यह काफी उफनता है तो और यदि आप दूसरा काम कर रहा है तो इसे लो फ्लेम पर पकने दीजिए बीच में एक दो बार इसे हिलाते रहे है तो यह आराम से जटपट से आपका यह कलर बन जाएगा पहुँजादा टेंशन लेनी ज़रत नहीं है मैं हमेशा इसी तरह की रेसिपी आप सब के लिए लाती हूं कि बहुत टाइम तो इससे हमारा जो जैल कलर है सालों साल महीनों तक ऐसे ही बना रहेगा तो इस तरह से देखी दिरी दिरी से और घाड़ा करना है और इस तरह फ्लेम को लो कर दिया था लो पर आप देखिए अच्छे से पग गया है काफी बड़े बड़े बबल सा रहे हैं अब हम यहां प प्लेट पर ड्रॉप यहां पर कलर की डाले और आप यहां पर देखें रॉप फैल नहीं रही है अब दो फिंगर के बीच में आप इसे इस तरह से चेक करें जिस तरह से कि हम चाश्टी चेक करते हैं एक तार बन रहा है यानि कि हमारा यह जो जैल कलर बन गया है अभी चाने नहीं रहेंगे तो पतली वाली आप चलनी ले मेरी पास थी पतली थी पर मैंना भी इसे चान लिया है आप एक्दम फाइन वाली से चाने दबा कर हम सब चान लेंगे और इस तरह से तयार है हमारा रेड जैल फूड कलर जो बहुत कॉसली मिलता है मार्केट में अभी ह हम इसकी क्रॉस टेस्ट भी करेंगे वाओ कितने अच्छा कलर आया है देखिए जहाँ जहाँ यह रंग लग रहा है मेरा घर पुरी केचन ड्रेड रेड सी हो गई है यह मुझे बाबार हाथ पहुशना पढ़ रहा है और बहुत ही पॉफेक कंसिस्टेंसी का हमारा रेड ज जैल फूरल करे बनायां इसे थे बाडाल में फिर सकते हैं बहुत ही अच्छा बनाया रुकी है अभी जाइए मत अभी हम तेस्ट करेंगे की यह जैल कलर वारा अच्छा बनाया नहीं नहीं तो आप लोग सवाल करेंगे कि इसे घुस-च्छा करते हैं कि यसमें यूज करें डेकि इस अब आपको बता रहा है कि कैसे कैसे आपको यूज करना है मैंने हाँ पर याप आपर यह बाल का कलर कि इसे एक बोल में डाले और इसमें पानी डाले तो आप देखिये कितना अच्छा पड़रा है पाणी Herm मेंक यहां पर मार्डट है इसे आप यहां पर टॉर डाल रहें ऑभ में इसे दालेंगी है और मेंट यहां ब्हुत इंद सकते हैं आप कि आपको प्रॉपर तरीके से आंसर्स और रिजल्ट्स मिल सकें कि हां हमारी यह चीज पॉफेक्ट बनी है और हमसे भी घर पर एकदम पॉफेक्ट ऐसी ही बनेगी तो देखिए इस तरह से आप केक्स को डेकोरेट कर सकते हैं तो मैंने आपको यह वाला स्टेप बता दी काफ आ रही हूं कि यह इस तरह से फॉंडेंट में डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर ले और आप देखिए मैंने काफी अच्छी कॉण्टिटी डाली है यहांपर जैल कलर की क्योंकि लिक्विट फार्म में होता है थोड़ा सा तो इससे फॉंडेंट विगर सकता है देखिए कितना अच्छा हमारा color आया है और fondant एकदम perfect texture में है एकदम perfect हमारा fondant बन गया यानि कि इस test में भी हमारा एक color पास हो चुका है अब next करते हैं melted white chocolate बहुत delicate होती है इसमें कुछ भी गड़बड चीज़ डाल दी तो chocolate एकदम curdle हो जाती है थेक हो जाती है और बिगड़ जाती है मैंने यह gel food color डाल दिया और इसे mix किया अरे यह तो बिल्कुल भी नहीं बिगड़ा यानि हमारा यह test पी इसने पास कर लिया है अभी आपको हलके से दाने दिख रहे है इसे एक दो बार थोड़ा से एक सेकंड के लिए तो यह दाने चले जाएंगी तो इस तरह से हमारा यह test पी पास हो गया है वाव पॉफेक्टली हमने यहाँ पर यह gel color बना लिया है इसे बोटल में भर कर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं कर लिए आप इसी ट्राइ करें अपने एक स्पीन समस्ता जरू शेक करें मिलते एक नई रेचिपी के साथ थेंक्यू